अस्सलामुअलैकुम, welcome to Zaika everyday. Zaika everyday में आज हम आपके साथ शेयर करेंगे easy mango dessert की बहुत ही tasty recipe. Tasty mango dessert बनाने के लिए सबसे पहले हम मैंगो के स्लाइसेस कर लेंगे और इसके बाद इसे ग्राइंड करेंगे। ग्राइंड करने के बाद हम इसके पल्प को साइड में रख देंगे और अब हमें चाहिए मिल्क। हमने यहाँ पर आधा किलो मिल्क लिया है। दूध को बहुत अच्छी तरह से उबालेंगे। मिल्क हम अच्छी तरह से उबलने देंगे और अब साइड में एक मिक्सचर रेडी करेंगे। एक छोटे से बोल में लेंगे थोड़ा सा मिल्क, इसमें डालेंगे two tablespoon vanilla custard powder. चम्मच से इसे मिक्स करते हुए एक अच्छा सा घोल रेडी कर लेंगे। जब हम देखेंगे दूध बहुत अच्छी तरह से उबलने लगा है, इसमें शामिल करेंगे चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसके बाद इसमें शामिल करेंगे वनीला कस्टर्ड मिक्सचर जो हमने रेडी किया है। और अब हमें इसे लगातार चलाते रहना है। हम इसे थिक हो जाने तक कुक करेंगे। पाँच या सात मिनट में ये बहुत अच्छे से थिक होना शुरू हो जाएगा। ये देखिए, ये बहुत अच्छी तरह से थिक हो गया है। अब हम चूल्हा ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा हो जाने के बाद हम इसमें मिक्स करेंगे आम का पल्प जो हमने ग्राइंड किया था। आम के पल्प को अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे और अब हम बनाना शुरू करेंगे टेस्टी mango dessert. इसके लिए हम सर्विंग ट्रे में टूटी फ्रूटी ब्रेड की लेयर बनाएंगे। लेयर बनाने के बाद आप चाहें तो इस पर मिल्क भी डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। हम यहाँ पर मिल्क नहीं डाल रहे हैं। हम इस पर कस्टर्ड लेयर बनाएंगे। हम इसे स्पून की हेल्प से स्प्रेड करेंगे और इस तरह से एक प्यारी सी लेयर बन जाएगी। इसी तरह हम दूसरी लेयर रेडी करेंगे। इसके बाद हम इसे गार्निश करेंगे। इस पर डालेंगे मैंगो स्लाइसेस। हम इस टेस्टी mango dessert को एक या दो घंटे के लिए फ्रीज़ में भी रखेंगे। और अब हम लास्ट में इस पर डालेंगे रोज़ सिरप। और लीजिए, हमारा mango dessert बिल्कुल रेडी है। तो ट्राई कीजिए और हमें बताइए आपको हमारी ये टेस्टी रेसिपी कैसी लगी। अगर पसंद आई है तो लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल zaika everyday को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।